हलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का देश्टेड एड़ा पर क्षेशन है वह पानी है वह रूम तैम्परिचर पर लिकीड है इसको जस्टिफाइब करने के लिए रीजन बताना क्यों और जो आयरा है यानि लोहे की अलवारी है वह सॉलिड है रूम तेम्परिचर पर ऐसा क्यों हमें सबसे पहले यह पता होना चाहिए कि मैइल्टिंग प तो melting point वह होता है जिस पर कोई जो है वह solid हो जाती है कोई पधार्त solid में convert हो जाता है तो melting point अब जैसे water की हम बात करें तो water का melting point है zero degree centigrade जिस पर वह solid से liquid ठीक है melting point इसका कितना है जीरो डिग्री पर वह solid भी हो जाएगा और zero degree पर उसको वह liquid में convert होना start हो जाएगा ठीक है तो melting point है zero degree centigrade इससे कम होगा तो वह solid रहेगा ठीक है और zero से उपर आ जाएगे तो वह liquid हो जाएगा ऐसे ही अगर हम उस liquid को boiling point पर ले जाए 100 degree centigrade पर तो 100 degree centigrade पर यह वैपर बननी start हो जाएगी तो यह gas में convert हो जाएगा ठीक है अब क्यूंकि room temperature की बात हो रही है तो room temperature हम मान लेते हैं 25 degree centigrade या 30 degree centigrade ठीक है तो 25 degree centigrade मान लो तो उस पर यह क्या होगा liquid होगा simple सी बात है तो हम यहां कहाँ देंगे क्यूंकि melting point है वो जीरो degree centigrade है और boiling point 100 degree centigrade है तो इस ठीक है freezing point या melting point 0 degree centigrade है और boiling point क्या है वो 100 degree centigrade है तो इसका मतलब water जो है room temperature पर यानि 25 degree centigrade पर क्या होगा liquid होगा के लिए रही है तो अब यहीं यह बात iron के लिए अगर हम समझें iron की अलमीरा है तो iron का melting point क्या होता है iron का melting point approximately 500 degree centigrade होता है और boiling point जो है वो approximately 3000 3000, 3000 degree centigrade होता है क्योंकि iron की अलग अलग quality होती है उसमें थोड़ा बहुत variation हो सकते है तो मैंने लगवग यह मान लिया तो अब देखो क्योंकि melting point से नीचे अगर कोई भी temperature है तो melting point से कम melting point कितना है आपर 1500 degree centigrade और room temperature कितना है room temperature होता है 25 degree centigrade तो यह तो काफी कम है ना इससे तो काफी कम है तो iron क्या होगा solid होगा अगर melting point से कम कोई temperature है temperature अगर melting point से कम है तो solid state होगी और अगर temperature melting point से ज्यादा है पर boiling point से कम है तो liquid state होगी और अगर temperature boiling point से भी ज्यादा है तो gas की state होगी तो गैस सबस्था पाई जाएगी किलियर है ना तो कब-कब ऐसा होता है ठीक है मैं एक बार दुबारा से लिए तो आपको यह किलियर रहना चाहिए किसी भी तरह का कोई सवाल आपसे पूछे तो अब यह समझ लो अगर temperature melting point से कम है किसी पधार्थ का melting point है उससे कम है तो क्या होगा वो पधार्थ solid होगा और अगर temperature melting point से तो ज़ादा है पधार्थ के melting point से पर उसके boiling point से कम है तो उस समय वो पधार्थ liquid होगा liquid state में होगा और अगर temperature boiling point से भी ज़ादा हो गया तो पधार्थ gas में होगा ठीक है? तो यह हमें अगर पता है तो हम आसानी से इस portion को कर सकते थे यहाँ पर water का room temperature पर बात हो रही है तो 25 degree centigrade melting point से ज़ादा है और boiling point से कम है इसलिए water क्या है? liquid है ठीक है? और यहाँ हम बात करें 25 degree centigrade iron का melting point क्या है? iron का melting point अभी मैंने बताया 1500 degree centigrade के आसपास होता है और boiling point 3000 degree centigrade के आसपास होता है यह melting point से कम है रोम टेंपरेचर जो की 25 degree centigrade हमने माना वो कम है किस से? जो है melting point से इसलिए यह क्या है? iron solid है तो आपको यह पक्का जो है अच्छे से clear हो गया होगा वीडियो पसंद आए तो लाइक करें शेयर करें चैनल पर ना है तो चैनल को सब्सक्राइब यूर करें थैंक यू गाइस थैंक्स फोर वाचिंग झाल